Khushi boutique channel को सब्सक्राइब कीजिए, घंटी दबाइए, ऑल पे क्लिक कीजिए लेटेस्ट डिज़ाइन के वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
Main Sharmila fageriya, aap dekh rahe hain Khushi boutique. आज मैं आपको simple machine में और umbrella machine में क्या क्या अंतर होता है वो मैं आपको इस video में डिटेल से बताने वाली हूँ। मेरे पास बहुत सारे कमेंट आते हैं कि हमें मशीन खरीदनी है तो हमें कौन सी मशीन खरीदनी चाहिए, simple machine खरीदनी चाहिए या umbrella machine खरीदनी चाहिए, तो उनका आज ये कंफ्यूजन दूर हो जाएगा। इस video को पूरा ज़रूर से देखिएगा। तो आइए मैं आपको छोटी मशीन में और बड़ी मशीन में क्या फ़र्क होता है, मतलब क्या अंतर होता है, वो मैं आपको क्लियर कर देती हूँ। जब हम तुरपाई करने के लिए जो सिलाई लगाते हैं, जिसमें हम इसे चाल बोलते हैं या टाका बोलते हैं, इसमें हम बड़ा करते हैं तो ज़्यादा बड़ा नहीं होता है। जब हम तुरपाई करने के बाद सिलाई को हटाते हैं तो वो बहुत मुश्किल से हटती है सिलाई, क्योंकि इसमें ये सिलाई जो है बड़ी नहीं होती है। और जो umbrella machine है, इसमें हम जो तुरपाई करने वाली सिलाई लगाते हैं तो वो बहुत बड़ी बड़ी सिलाई लग जाती है और हटाने में बिल्कुल आसानी हो जाती है। अगर आप ज़्यादा सूट सिलते हैं तो आपके लिए umbrella machine ठीक रहेगी। और दूसरा अंतर मैं आपको बता देती हूँ कि जब हम simple machine से सिलाई करते हैं तो जो बाजू के आगे की सिलाई लगाते हैं, बाजू के मुंह पे लगाते हैं या कहीं पे भी आप पक्की करने के लिए जो सिलाई लगाते हैं, simple machine में हम सिलाई लगाएंगे तो आपको कपड़े को मोड़ना पड़ेगा, फिर से आपको मोड़ना पड़ेगा, दो बार कपड़े को मोड़ के और सिलाई पक्की करनी पड़ेगी। जबकि आप umbrella machine से सिलाई करते हैं, जब आप इसको दबाओगे, फुल आपको दबा देना है, दबाओगे तो सिलाई पीछे की साइड जाएगी, छोड़ दोगे तो आगे की साइड जाएगी, तो यहाँ पे सिलाई पक्की हो जाती है बिना कपड़े को मोड़े। और तीसरा अंतर मैं आपको इनमें बता देती हूँ, जब आप सिंपल सूट सिलाई करते हैं तो जहाँ पे ये पंजा होता है या फुट होता है, इसके नीचे जब हम कपड़ा लेंगे तो सिंपल कपड़े को ये आसानी से सील देगी। अगर आप इसमें अस्तर वाला सूट लेंगे या स्टोन वाला सूट लेंगे तो आपको सिलने में बहुत सारी दिक्कत होगी, क्योंकि इसके नीचे यहाँ पे जगह नहीं है। और यहाँ पे आप देखेंगे कि इसके नीचे गैप ज़्यादा है, तो आप मोटे कपड़े को भी इसमें सील सकते हैं। और चौथा अंतर मैं आपको इसमें बता देती हूँ, हम simple machine से सिलाई करते हैं तो इसमें आपको हर रोज़ सीटल साफ करना पड़ता है या एक दिन छोड़ के तो आपको ज़रूर से करना ही पड़ता है। और देखिए इस मशीन में सीटल नहीं होता है, यहाँ पे बस एक डिब्बी डालने की जगह होती है, तो इसमें धागा फंसता भी नहीं है। अगर फंस भी जाता है तो आप यहाँ से तो धागे को खींच के निकाल सकते हैं। यहाँ पे धागा अगर आप उल्टी मशीन चलाओगे तो ही फंसेगा, नहीं तो इसमें कोई भी धागा नहीं फंसेगा। इसमें आपको छः महीने, साल, दो साल तक आप उल्टी नहीं चलाओगे जब तक इसमें धागा नहीं फंसेगा। इसमें ये आसानी ज़रूर है कि आपकी मशीन में अगर सीटल में धागा फंस जाता है तो आप खुद ही साफ कर लेते हैं, लेकिन इसमें अगर धागा फंस जाता है तो आपको थोड़ी सी दिक्कत होती है। ये सीटल खोलने में ज़्यादा दिक्कत होती है कि आप इसे सेट नहीं कर पाओगे।
लेकिन इसके लिए भी मैंने एक वीडियो बनाया है सीटल सेट करने के लिए। इसमें धागा फंस जाता है तो सीटल खोल के आप साफ़ कर सकते हैं और इसको दोबारा से भी सेट कर सकते हैं। ये वीडियो आपको एंड स्क्रीन में मिल जाएगा, वहाँ से आप देख लीजिए। और अगला अंतर मैं आपको बता देती हूँ कि ये मशीन बिना स्टैंड के नहीं चलेगी। अगर आप इसको हाथ से चलाना चाहोगे तो ये जो हाथ से चलाने वाला है ये लगाने की जगह तो इसमें है, लेकिन इसका जो स्टैंड होता है इस तरह का वो Umbrella machine का नहीं आता है। Umbrella machine स्टैंड पे ही सेट होती है, लेकिन इसमें उठा के इसको कहीं पे भी रख सकते हैं। तो अब मैं आपके ये कंफ्यूजन दूर कर देती हूँ कि आपको कौन सी मशीन लेनी चाहिए। अगर आप सिलाई इस तरह से सीख रहे हैं कि मुझे मेरे मेरे सूट सिलने हैं तो आपको छोटी मशीन ही ले लेनी चाहिए, क्योंकि आप अपने अपने सूट सिलोगे तो इसके लिए ये Umbrella machine थोड़ी बड़ी ज़्यादा हो जाती है और प्राइस भी कुछ ज़्यादा होता है इसका, हज़ार एक रुपये का फ़र्क होता है। लेकिन ये मशीन आप कहीं पे भी रख सकते हैं, आप कभी-कभी सूट सिलेंगे तो इसको आप निकाल के सूट सिल सकते हैं और वापस रख सकते हैं। अगर आप सिलाई सीख रहे हैं या सिलाई सीख चुके हैं, आपको ऐसा लग रहा है कि आप अपने आस पड़ोस के सूट सिलें या बुटीक खोलें, तो आपको Umbrella machine ही लेनी चाहिए, आपको छोटी मशीन की तरफ नहीं जाना चाहिए। तो ये तो मैंने आपको बता दिए कि क्या फ़ायदा है छोटी मशीन का और क्या फ़ायदा है Umbrella machine का। और हाँ, एक फ़ायदा और बता देती हूँ मैं Umbrella machine का। इस मशीन में ये थोड़ा सा आपको दिक्कत रहेगी कि जैसे हम सिलाई करते हैं तो यहाँ से धागा इस तरह से लगा हुआ होता है और कई बार कोई दिक्कत होने से एकदम से धागा खींच जाता है इस तरह से। इस तरह से धागा खींचने से इस तरह से हो जाती है रील, और यहाँ पे हम दोबारा से इसकी साइड ध्यान नहीं करते हैं तो यहाँ से धागा टूट जाता है, क्योंकि ये धागा इसके साथ इस तरह से घूम गया है और यहाँ पे पक्का हो गया है, तो हमारी जो ये रील है ये चल नहीं पाएगी और यहाँ से मशीन का धागा टूट जाता है। और जब हम इस मशीन में ये धागा लगाते हैं और यहाँ से जब चलाते हैं मशीन को, तो अगर यहाँ से धागा इस तरह से खिंच जाता है तो यहाँ से खाली जगह होती है, तो धागा यहाँ पे इस तरह से घूमता नहीं है और धागा सीधा निकल जाता है, तो यहाँ से धागा नहीं टूटेगा। ये तो थे चार पांच जो अंतर मैंने आपको simple machine और Umbrella machine में बताए हैं। अब आपको सोच लेना चाहिए कि आपको कौन सी मशीन खरीदनी है, आपको काम स्टार्ट करना है या खुद खुद के सूट सिलने हैं। आपको खुद के सूट सिलने हैं तो ये मशीन खरीदिएगा, और अगर आपको काम स्टार्ट करना है तो ये मशीन खरीदिएगा, umbrella machine. Umbrella machine shuttle set करने का वीडियो देखना है तो ये रहा वीडियो, यहाँ से क्लिक करके देख लीजिए। और simple machine ठीक करने का वीडियो आपको देखना है तो ये रहा वीडियो, यहाँ से क्लिक करके देख लीजिए। और Khushi boutique चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा। मैं मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में।